Telangana के दौरे पर गए देश के गृहमंत्री Amit Shah अब नए विवाद में फंस गए हैं। सोशल मीडिया पर उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो को लेकर सत्ताधारी टीआरएस और मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस बीजेपी को घेरने में जुट गए हैं। तो क्या है इस वीडियो में और क्यों Amit Shah ट्रोलर्स के निशाने पर हैं, देखते हैं ये रिपोर्ट। गृहमंत्री Amit Shah सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो को लेकर सुर्खियों में हैं। वीडियो से अंदाजा लगाया जा सकता है कि पार्टी नेताओं की क्या स्थिति है। वैसे विपक्ष अक्सर ये कहता रहता है कि बीजेपी में सिर्फ दो ही लोगों की चलती है, एक है पीएम मोदी और दूसरे हैं Amit Shah. इस वीडियो के सामने आने के बाद ये साफ हो गया कि बीजेपी में पीएम मोदी और Amit Shah के आगे किसी की कोई हैसियत नहीं है। टीआरएस ने इस वायरल वीडियो को लेकर बीजेपी पर हमला बोला है। वीडियो में Telangana BJP प्रमुख बंदी संजय कुमार गृहमंत्री Amit Shah के जूते उठाकर लाते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, Amit Shah ने हाल ही में Telangana के एक मंदिर का दौरा किया था। सीएम K Chandrashekar Rao के बेटे और मंत्री के टी रामाराव ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए ट्वीट किया। उन्होंने Telangana प्राइड हैशटैग के साथ वीडियो ट्वीट करते हुए कहा कि राज्य के लोग गुजरात के गुलामों को देख रहे हैं, Telangana के स्वाभिमान को बदनाम करने के किसी भी प्रयास को उलट देंगे। टीआरएस के एक और नेता एम कृष्णन ने ट्वीट किया, चप्पल लाने की रफ्तार और फोकस दिखाता है कि कल बीजेपी हमारे राज्य को Amit Shah के चरणों में रखेगी, ऐसे लोगों से सावधान रहें। Telangana के एआईसीसी प्रभारी Manickam Tagore ने वीडियो पोस्ट किया और लिखा, भाजपा में पिछड़े वर्ग के नेता की क्या हैसियत है, सच देखिए। कांग्रेस नेता अंडाकी दयाकर ने भी बंदी संजय पर हमला बोलते हुए कहा कि राज्य बीजेपी प्रमुख ने Telangana समाज को बदनाम किया है। टीआरएस नेताओं ने संजय को जमकर ट्रोल किया, जो अक्सर टीआरएस नेताओं पर मुख्यमंत्री K Chandrashekar Rao का गुलाम होने का आरोप लगाते रहे हैं। बीजेपी ने अब तक इस वीडियो पर खामोशी बरती हुई है। Telangana में Amit Shah ने केसीआर पर बड़ा हमला बोला था। ये वीडियो उसी का जवाब माना जा रहा है। db live की रिपोर्ट।